यह है आपका अपना चैनल my portal. साथियों, आज हम बात करते हैं अशासकीय शालाओं में निःशुल्क अध्ययनरत बच्चों की फीस प्रतिपूर्ति के ऑप्शन प्रारंभ होने के संबंध में, और ये ऑप्शन शुरू हुए हैं सत्र 22-23 के लिए। 22-23 के लिए जो भी प्रस्ताव, जो भी बच्चों के प्रपोजल तैयार होना है उसको आपको तैयार करना है, और क्या-क्या निर्देश हैं rajyashikshakendra के, आज के वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। लेकिन जब तक तैयारी करते हैं वीडियो दिखाने की, आपसे अनुरोध है, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। साथियों, हम आपको बताना चाहते हैं और, और ख़ासकर उन साथियों के लिए जो पहली बार RTE के फीस प्रतिपूर्ति की प्रपोजल तैयार करेंगे। RTE के प्रपोजल के लिए जिस वेबसाइट पर हम काम करते हैं वो है R T portal dot M P dot G O V dot in, और इस वेबसाइट पर लॉगिन करना होता है और, और इसका यूज़र नेम पी एस नंबर से शुरू होता है और बाद में न्यूमेरिक अंक होते हैं। इसके बाद पासवर्ड और फिर कैप्चा कोड डालकर हमें लॉगिन करना होता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं rajyashikshakendra के उस पत्र की जिसके माध्यम से विभिन्न प्रकार के निर्देश हमें दिए गए हैं। ये पत्र आया है 15 फरवरी को और पत्र क्रमांक है 1034, और ये पत्र समस्त कलेक्टर्स को, इंदौर से समस्त कलेक्टर्स को भेजा गया है और विषय है 22-23 में निःशुल्क अध्ययनरत बच्चों की फीस प्रतिपूर्ति हेतु कार्रवाई प्रारंभ करने के विषय में। और पत्र में आगे लिखा हुआ है कि RTE portal 15 फरवरी 23 से प्रारंभ किया जा रहा है, अतः अशासकीय स्कूल फीस प्रतिपूर्ति के संबंध में जो भी कार्रवाई करेंगे उसका बिंदुवार इस पत्र में उल्लेख किया गया है। हम भी क्रमशः देखते हैं कि आखिर क्या निर्देश हैं और किस तरह से हमें कार्य करना है। सबसे पहला कार्य जो किया जाना है वो है स्कूल का बैंक विवरण दर्ज करना, और इसमें निर्देश इस तरह से हैं कि स्कूल द्वारा स्कूल का खाता क्रमांक एवं आईएफएससी कोड दर्ज किया जाए एवं बैंक पासबुक को देखकर ही खाता क्रमांक की जानकारी दर्ज की जाए, अन्यथा गलत खाता क्रमांक में राशि जा सकती है या पेमेंट फेल हो सकता है। इसके लिए और जो इसके लिए हमने शुरू में आपको बताया था RTE portal, और उसमें जब हम लॉगिन करेंगे तो इस तरह से दूसरा ऑप्शन आएगा बैंक विवरण के संबंध में, और यहाँ पर नीचे वर्ष, खाता धारक का नाम, बैंक का आईएफएससी कोड और इसके बाद बैंक खाता क्रमांक, इतनी जानकारी भरकर हमें रजिस्टर्ड बैंक अकाउंट करना है। तो ये हमारा जो पहला वाला निर्देश है ये पूरा हो जाएगा। दूसरा है स्कूल फीस प्रबंधन, यानी स्कूल द्वारा अन्य बच्चों से ली जाने वाली वार्षिक फीस का विवरण स्कूल द्वारा दर्ज किया जाए एवं स्कूल का कक्षावार हस्ताक्षर युक्त फीस स्ट्रक्चर भी अपलोड किया जाना अनिवार्य है तथा अन्य बच्चों से ली जाने वाली प्रत्येक कक्षा की फीस की एक एक रसीद की एक पीडीएफ फाइल बनाकर पोर्टल पर अपलोड किया जाना भी अनिवार्य है। स्कूल द्वारा दर्ज की गई जानकारी एवं अपलोड फीस स्ट्रक्चर में समानता होना अनिवार्य है। यदि स्कूल द्वारा गलत फीस दर्ज की जाती है तो स्कूल के विरुद्ध वैधानिक कार्रवाई होगी। यह ध्यान रखा जाए कि स्कूल द्वारा वार्षिक फीस दर्ज की जाना है, मासिक फीस दर्ज नहीं की जाना है। और ये जो निर्देश हैं आपने समझ लिए होंगे। जब हम RTE portal खोलेंगे तो वहाँ पर चौथे नंबर पर स्कूल फीस प्रबंधन है, इसमें आपको 22-23 ईयर सेलेक्ट करके और अपने स्कूल की फीस यहाँ पर भरना है। तीसरा बिंदु है पूर्व से अध्ययनरत बच्चों को अगली कक्षा में प्रोन्नत करना अथवा शाला छोड़ने की स्थिति में कारण दर्ज करना। पहला है कि बच्चों को अगली कक्षा में प्रोन्नत करते हुए प्रोन्नत किए बच्चों का वार्षिक परिणाम यानी उत्तीर्णता का प्रतिशत या ग्रेड दर्ज करना है। और दूसरा यह है कि यदि किसी बच्चे द्वारा किसी कारण से स्कूल छोड़ दिया गया है तो शाला छोड़ने का कारण दर्ज किया जाकर उसको भी लॉक करना है। और जब आप पोर्टल पर ऑनलाइन काम करेंगे तो इसके लिए छात्र पंजीयन इस तरह का एक ऑप्शन मिलेगा। इसमें ऑप्शन है, इसके अंदर जाके आपको ये सारे काम पूरे करना है। और जब हम पोर्टल को ऑनलाइन लॉगिन करके देखेंगे तो यहाँ पर पाँचवें नंबर पर जो ऑप्शन है छात्र पंजीयन का, इसमें ऑप्शन दिया हुआ है पूर्व से अध्ययनरत छात्र को प्रमोट करें। इस वाले ऑप्शन का आप उपयोग करके बच्चे को प्रमोट कर सकते हैं। चौथा ऑप्शन है छात्र पंजीयन का। शाला में RTE के तहत निःशुल्क अध्ययनरत बच्चों की जानकारी दर्ज की जाए। इसमें सत्र 22-23 चुनने के बाद दो ऑप्शन प्रदर्शित होंगे, पहला नवीन प्रवेश का और दूसरा होगा पूर्व से अध्ययनरत छात्रों का। नवीन प्रवेश के संबंध में जो निर्देश हैं वो भी हम आपको बता देते हैं। सत्र 22-23 में ऑनलाइन लॉटरी के माध्यम से चयनित होने के उपरांत प्रवेश प्राप्त छात्र का स्कूल द्वारा मोबाइल ऐप के माध्यम से प्रवेश दर्ज किए गए बच्चों की सूची प्रदर्शित होगी। इस सूची में प्रदर्शित बच्चों के नाम के आगे क्लिक कर बच्चे का स्कॉलर नंबर एवं क्रमांक दर्ज किया जाना होगा। दूसरा, ऐसे बच्चे जो पूर्व से अध्ययनरत हैं उनके लिए पूर्व से 21-22 से प्रमोट हुए बच्चों की जानकारी का विवरण दर्ज करना होगा। यदि बच्चे के पिता माता का नाम या अन्य कोई जानकारी में विसंगति है तो समग्र की जानकारी में स्थानीय निकाय में जाकर पालक द्वारा संशोधन करा लिया जाए। समग्र आईडी दर्ज करने के उपरांत प्रदर्शित हो रहे बच्चे का नाम एवं अन्य विवरण का मिलान होने के उपरांत बच्चे का स्कॉलर नंबर दर्ज करें। और इसके लिए जो ऑनलाइन पोर्टल पर ऑप्शन है वो पाँचवें नंबर पर छात्र पंजीयन का है और इस, और इसमें दूसरे नंबर पर पंजीयन का है। आप इससे ये कार्य पूरा कर सकते हैं। पाँचवें नंबर पर छात्र का फोटो अपलोड करें और इसमें जो निर्देश हैं वो इस तरह से हैं कि बच्चे का नवीनतम फोटो जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड कर लॉक किया जाना होगा। छठवां छात्र का आधार सत्यापन यानी अशासकीय स्कूल द्वारा निःशुल्क अध्ययनरत बच्चे के आधार सत्यापन हेतु निर्देश निम्न अनुसार है। पहला, कक्षा नर्सरी से केजी टू के छात्रों का आधार सत्यापन, और इसमें आधार सत्यापन के संबंध में जो निर्देश हैं वो भी आप एक बार ध्यान से सुन लीजिए। पहला, कक्षा नर्सरी से केजी टू के छात्रों का आधार सत्यापन, इसके संबंध में जो निर्देश हैं वो ये हैं कि ऐसे बच्चों का आधार सत्यापन ओटीपी, बायोमेट्रिक्स मशीन, आयरिस मशीन तीनों के माध्यम से हो सकता है। दूसरा, कक्षा एक से कक्षा आठ तक के बच्चों का आधार सत्यापन ओटीपी से नहीं हो सकता, उनके लिए बायोमेट्रिक्स मशीन या आयरिस मशीन से करना होगा। और इसके बाद छठवां जो निर्देश है वो इस तरह से है कि छात्र की उपस्थिति दर्ज करना एवं प्रपोजल को लॉक करना। और इसमें जो निर्देश हैं वो ये है कि सत्र समाप्ति 31 मार्च 23 के पश्चात प्रारंभ होंगे, अतः इस दिनांक तक बिंदु क्रमांक एक से छः तक की समस्त कार्रवाई पूर्ण करना सुनिश्चित करें। और ये सारे निर्देश प्राप्त हुए हैं संचालक महोदय rajyashikshakendra भोपाल की ओर से। उम्मीद है आपको ये जानकारी उपयोगी लगी होगी। मिलते हैं एक नए टॉपिक पर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।